Hello students, welcome to my channel study with hello suman. तो आज की इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं Exercise 4a का क्वेश्चन नंबर 13 को। तो ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 13 में हम लोग क्या करने वाले हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है आपका express 14 by minus five as a rational number with numerator. अब आपको बात करना है, न्यूमरेटर में बात करना है, आपको एक्सप्रेस दिया गया है, आपको एक रेशनल नंबर दिया गया है 14 अपॉन माइनस फाइव, ठीक है। ये क्या है, एज अ रेशनल नंबर है, विद न्यूमरेटर में आपको लाना है 56 और सेकंड नंबर में लाना है आपको माइनस का 70। तो कैसे सॉल्व करेंगे ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, सबसे पहले हम लोगों को 56 लेके आना है और आपके पास क्या है 14 अपॉन माइनस का 5। तो 14 अपॉन माइनस का 5 को आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि आपका न्यूमरेटर में कितना आना चाहिए, न्यूमरेटर में आना चाहिए आपका 56, यानी कि न्यूमरेटर मतलब ऊपर में आपका 56 आना चाहिए। तो आप, अ, 14 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 4 से। 14 को जब आप 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा आपका 56, और माइनस फाइव को आप अगर 4 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा आपका माइनस का 20। समझ में आ रहा है आप लोगों को यहाँ तक? ये हो गया आपका फर्स्ट क्वेश्चन, क्लियर हो गया आपको। न्यूमरेटर में खाली लेके आना था, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये आप लोग खुद से भी कर सकते हैं, ठीक है। माइनस सेवेंटी आपको लाना है न्यूमरेटर में, तो आप क्या करेंगे, देखिए माइनस सेवेंटी लाने के लिए तो फोर्टीन अपॉन माइनस का फाइव को आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, फोर्टीन अपॉन माइनस फाइव को आप मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो, न्यूमरेटर में आपको क्या लाना है, न्यूमरेटर में आपको माइनस का सेवेंटी लेके आना है। तो आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस फाइव से, क्योंकि देखिए फोर्टीन फाइव जो कितना आ रहा है, सेवेंटी आ रहा है, लेकिन माइनस लाना है इसलिए माइनस से भी मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और नीचे क्या कर रहे हैं, माइनस फाइव से भी मल्टीप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि बैलेंसिंग करना पड़ेगा हम लोगों को। तो माइनस और माइनस क्या आ गया, प्लस आ गया, फाइव इंटू फाइव कितना आ जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव। तो ये आ गया आपका minus seventy by twenty five. Clear हो रहा है आप लोगों को? चलिए so students please note down this question, और इसी वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे अभी आपका क्वेश्चन नंबर 14 को। देखिए क्वेश्चन नंबर 14 को ध्यान से देखिएगा, express 13 upon minus eight as a rational number with denominator. पहला क्वेश्चन है आपका माइनस फोर्टी और दूसरा क्वेश्चन है आपका 32। अब आपको डिनोमिनेटर को क्या करना है, डिनोमिनेटर में आपको ये ये नंबर लाना है, माइनस का 40 लाना है और 32 लाना है। तो आपके पास क्या दिया गया है, सबसे पहले बोल दिया गया है क्वेश्चन में माइनस का 40 और आपके पास है क्या, आपके पास है थर्टीन अपॉन माइनस का एट, ठीक है, ये आपके पास दिया गया है। तो minus thirty sorry thirteen upon minus eight को आप किससे मल्टीप्लाई कर रहे हो कि आपका डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर मतलब कहाँ, नीचे। सब सुनते चलिएगा ध्यान से, आप लोग जब क्वेश्चन वीडियो को देख रहे हैं तब आप लोग नोट मत कीजिए, आप लोग मतलब उसको लिखिए मत, पहले आप समझ लीजिए फिर आप लिखिए। अगर आपको क्लियर हो रहा है तो आप साथ साथ कर सकते हैं। तो माइनस एट को आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि 40 आ जाएगा, तो आप 5 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, एट फाइव जब 40 और प्लस और माइनस माइनस, तो आपको ऊपर भी क्या करना पड़ेगा, 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि ये आ जाएगा आपका कितना, सिक्सटी फाइव, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक समझ में आ रहा है।
चलिए अब सेकंड नंबर क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, सेकंड नंबर क्वेश्चन में दिया गया है आपका थर्टी टू लाना है आपको कहाँ पे, डिनोमिनेटर में। तो आ, क्या करेंगे, थर्टीन अपॉन माइनस एट को आप मल्टीप्लाई कीजिएगा किससे, किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि डिनोमिनेटर में क्या आ जाए आपका थर्टी टू आ जाए। तो माइनस एट को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि थर्टी टू आ जाएगा, तो फोर से मल्टीप्लाई कीजिएगा, एट फोर जा थर्टी टू, माइनस यहाँ पे भी क्या होगा माइनस लगा दीजिएगा, तभी तो माइनस और माइनस मिलके क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ठीक है। एट फोर जा थर्टी टू, माइनस और माइनस प्लस। अब नीचे अगर आप माइनस का फोर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ऊपर भी आपको माइनस का फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो थर्टीन फोर जा कितना हो जाएगा आपका फिफ्टी टू, और यहाँ पे क्या है माइनस है, तो यहाँ पे भी क्या लगेगा माइनस लगेगा, यानी कि minus fifty two upon thirty two, ठीक है। समझ में आ रहा है आप लोगों को। चलिए so students please note down this question. So students I hope आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वाकई अगर आप इस वीडियो से कुछ सीखे हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।